Hello friends, welcome to crazy gs adda. तो आज हम फिर आप लोग के लाए फ्रेंड्स वही मानव शरीर यानी कि human body से रिलेटेड उसका पार्ट टू। फ्रेंड्स इससे पहले हम एक वीडियो डाल दिए थे इससे रिलेटेड, अगर आप लोग नहीं देखे तो जाके देख लीजिए, आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सभी क्वेश्चन को हम विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ बताएं और सभी question previous year railway group D NTPC में पूछा गया क्वेश्चन था। तो आज हम उसका सेट नंबर दो लेके आए हैं, तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि लार ग्रंथि से डॉट डॉट एंजाइम स्रावित होता है। तो बताना फ्रेंड्स कि लार ग्रंथि से कौन सा एंजाइम स्रावित होता है, निकलता है। ऑप्शन में आपको दिया है ट्रिप्सिन, लाइपेज, पेप्सिन, एमाइलेज। तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन डी यानी कि एमाइलेज। तो फ्रेंड्स एमाइलेज एंजाइम है और ये इसका स्रावन कहाँ से होता है, ये कहाँ से निकलता है ये, तो एमाइलेज एंजाइम ये लार ग्रंथि से निकलता है। कहाँ से? लार ग्रंथि से निकलता है। चलिए फ्रेंड्स हम इसके ऑप्शन को भी जान लेते हैं। ऑप्शन में आपको दिया पहला में ट्रिप्सिन। तो ट्रिप्सिन क्या करता है फ्रेंड्स, ये जो अग्नाशय रस में जो मौजूद होता है जो एंजाइम, कौन सा एंजाइम, प्रोटीन को एमिनो एसिड में जो बदलता है वो कौन बदलता है। क्वेश्चन ऐसे पूछेगा कि प्रोटीन जो है उनको एमिनो एसिड में कौन बदलता है, एमिनो एसिड में कौन परिवर्तित करता है, तो ट्रिप्सिन करता है। कौन करता है? ट्रिप्सिन करता है। और लाइपेज क्या करता है, तो फ्रेंड्स ये लाइपेज अग्नाशय से निकलता है। पहला क्वेश्चन पूछेगा कि लाइपेज निकलता कहाँ से, लाइपेज का स्रावण कहाँ से होता है, कहाँ से निकलता है, तो लाइपेज ये अग्नाशय से निकलता है। उसके बाद, अ, सी में दिया पेप्सिन। तो पेप्सिन का काम क्या है फ्रेंड्स, देखिए जब उस स्थिति, स्थिति में पेप्सिन काम करता है, एक, एक और बात बता देते हैं, पेप्सिन का मुख्य कार्य है वैसे तो प्रोटीन का पाचन में सहायक करना, प्रोटीन का पाचन में सहायक करता कौन, पेप्सिन। इसके अलावा उन स्थिति में ये काम करता है जब जो हम लोग भोजन करते हैं उनका पाचन, पाचन तंत्र ठीक तरह से नहीं कर पाता है, तो उस समय मतलब जो पेप्सिन है उनका पाचन करने में मतलब मदद करता है। तो हम सभी को बता दिए एमाइलेज ये कहाँ से इसका निकलता है, स्रावण कहाँ से होता है, लार ग्रंथि से। हम चारों क्वेश्चन को बता दिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट था, आप इसे ध्यान में रखिएगा। एक बार हम फिर से रिपीट कर दें, ट्रिप्सिन क्या करता है, तो ये एमिनो एसिड में परिवर्तित करता है प्रोटीन को। लाइपेज का स्रावण कहाँ से होता है, अग्नाशय से, पेंक्रियास से। और पेप्सिन क्या करता है, तो प्रोटीन का पाचन में सहायक करता है, और एमाइलेज लार ग्रंथि से निकलता है। तो ये सभी बातों को आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शाकाहारियों को डॉट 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 को पचाने के लिए लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है। जो फ्रेंड्स शाकाहारी होते हैं, इससे पहले हम बता दिए शाकाहारी मांसाहारी छोटी आंत के बारे में बहुत ही डिटेल से, तो आज हम फिर इस वीडियो में बताएंगे। इस क्वेश्चन में रिलेटेड पूछा गया तो इसमें भी हम बता दे रहे हैं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा कि जो क्वेश्चन पूछा है कि शाका जो हारी होते हैं, शाकाहारी मांसाहारी पता है, जो मांस खाता है मांसाहारी, जो स-, मतलब साग सब्जी खाता शाकाहारी। तो शाकाहारी में जो भोजन को पचाने के लिए, किसको पचाने के लिए जो छोटी आंत होती है उनकी आवश्यकता होती है। ऑप्शन में आपको दिया वसा, सेल्यूलोज, प्रोटीन, विटामिन। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि सेल्यूलोज।
तो आप लोग ध्यान में रखिएगा फ्रेंड्स कि शाकाहारी में किसको पचाने के लिए लंबी छोटी आंत की आवश्यकता होती है, तो सेल्यूलोज को। किसको? सेल्यूलोज को। तो हमें और एक बात बता दें फ्रेंड्स, क्वेश्चन पूछता है कि किसमें छोटी आंत जो होती है सबसे लंबी होती है, किसमें छोटी होती है? तो हम बता दें जो शाकाहारी होते हैं फ्रेंड्स उसमें जो छोटी आंत होती है वह लंबी होती है और मांसाहारी में छोटी आंत छोटी होती है। तो ये भी क्वेश्चन आप याद रखिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि मानव शरीर में भोजन के पाचन के संदर्भ में लाइपेज का स्राव कहाँ होता है? तो बताना फ्रेंड्स कि जो लाइपेज है उनका स्राव कहाँ से होता है। ये क्वेश्चन में इसे पूछा गया है, या तो थोड़ा लंबा कर दिया कि मानव शरीर में जो भोजन का पाचन है उनके संदर्भ में जो लाइपेज होता है, लाइपेज भोजन के पाचन में मदद करता है, तो लाइपेज का स्राव कहाँ से होता है? ऑप्शन में आपको दिया है आमाशय, यकृत, अग्नाशय, बृहदांत्रा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि अग्नाशय, जिसको हम लोग इंग्लिश बोलते हैं पैंक्रियाज। तो अग्नाशय ग्रंथि से फ्रेंड्स लाइपेज का स्राव होता है। लाइपेज कहाँ से निकलता है? तो अग्नाशय ग्रंथि से निकलता है। और मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा मिश्रित ग्रंथि कौन है? अग्नाशय। और दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि भी कौन है? अग्नाशय। तो आप इसे भी याद रखिएगा, लाइपेज कहाँ से निकलता है? अग्नाशय से। एमाइलेज कहाँ से निकलता है? वो लार ग्रंथि से। तो आप ये दोनों को याद रखिएगा, ये भोजन के पाचन में मदद करता है। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन निम्नलिखित में मनुष्य के किस अंग से निकलता है? जो फ्रेंड्स इंसुलिन होते हैं, इंसुलिन हार्मोन, वो मनुष्य के शरीर से किस अंग से निकलता है? ऑप्शन आपको दिया pancreas, pituitary gland, gall bladder, liver. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि पैंक्रियाज, इसको हिंदी में बोलते हैं अग्नाशय। तो फ्रेंड्स पैंक्रियाज ग्लैंड जो है, अग्नाशय ग्रंथि है, उनसे इंसुलिन निकलता है। किससे? अग्नाशय ग्रंथि से। अब क्वेश्चन पूछता है इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो मधुमेह होता है। इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है मनुष्य के शरीर में, आप इसे याद रखिएगा। लेकिन इंसुलिन निकलता कहाँ से? पैंक्रियाज यानी कि अग्नाशय ग्रंथि से। तो आप इसे याद रखिएगा। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि मनुष्य को रोटी चबाने पर मीठी क्यों लगती है? तो आपने फ्रेंड्स, आप सभी ने रोटी खाया ही होगा। जब रोटी मुंह में लेते हैं, उसको चबाते हैं तो हमको मीठा, हल्का हल्का मीठा टाइप लगता है, वो क्यों लगता है? ये क्वेश्चन मतलब आरआरबी भोपाल में पूछा गया था, एलपी टेक्नीशियन। ऑप्शन में आपको दिया है कार्बोहाइड्रेट शक्कर में परिवर्तित हो जाता है, वसा शक्कर में बदल जाता है, प्रोटीन शक्कर में बदल जाता है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए यानी कि कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं वो शक्कर में परिवर्तित हो जाते हैं। चबाने के बाद कार्बोहाइड्रेट किस में परिवर्तित हो जाते हैं? शक्कर में परिवर्तित हो जाते हैं। और शक्कर तो वैसे ही मीठा होता है, इसलिए हम लोग को रोटी चबाने में मीठा लगता है। तो आप लोग पता चल गया होगा कैसे, मतलब क्यों रोटी को चबाने में मीठा हमको लगता है। तो कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं उनको शक्कर में परिवर्तित कर देते हैं चबाने के बाद। तो आप इसे याद रखिएगा। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंजाइम जो टाइलिन है, ptyalin enzyme dot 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 में पाया जाता है, कहाँ पे पाया जाता है, कहाँ से निकलता है टाइलिन एंजाइम, टाइलिन। ऑप्शन में आपको दिया लार, अग्नाशय रस, अमाशय रस, आंत्र रस। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि लार। लार में पाया जाता है फ्रेंड्स टाइलिन। टाइलिन एंजाइम किसमें पाया जाता है? लार में पाया जाता है और ये स्टार्च के पाचन में मदद करता है। किसके? स्टार्च के पाचन में मदद करता कौन? Ptyalin enzyme. और ये कहाँ से निकलता है? तो लार ग्रंथि में पाया जाता है, लार ग्रंथि में ही पाया जाता है। कौन? टाइलिन। और पेप्सिन का, ये पेप्सिन कहते हैं फ्रेंड्स। लाइपेज कहाँ पाया जाता है? अग्नाशय मतलब जो अग्नाशय ग्रंथि वहाँ से निकलता है। एमाइलेज लार ग्रंथि से, टाइलिन ये भी लार ग्रंथि से। तो आप सभी को याद रखिएगा, हम सभी क्वेश्चन में ये रिपीट कर दे रहे हैं ताकि आप लोग को याद हो जाए। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट निम्नलिखित रूप में संग्रहित हो रहता है। तो बताना फ्रेंड्स कि मानव के शरीर के अंदर कार्बोहाइड्रेट किस रूप में संग्रहित रहता है, जमा रहता है किस रूप में। ऑप्शन में आपको दिया है चीनी, स्टार्च, ग्लूकोज, ग्लाइकोजन। तो इसका आंसर बता दे फ्रेंड्स, ऑप्शन डी हो जाएगा ग्लाइकोजन। तो हमारे शरीर में कार्बोहाइड्रेट जो कार्बोहाइड्रेट है किस रूप में जमा होता, संग्रहित रहता है? तो ग्लाइकोजन के रूप में। किस रूप में? ग्लाइकोजन के रूप में। तो आप इसे याद रखिएगा, जब फ्रेंड्स शरीर को ग्लूकोज की आवश्यकता होती है तो वो जो संचित ग्लूकोज मतलब आवश्यकता होती है, तो जो हमारे शरीर में पहले से ही जो कार्बोहाइड्रेट के रूप में जो संचित रहता, संग्रहित रहता कौन? ग्लाइकोजन, उनको खंडित करके ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है, जिनसे उनकी आपूर्ति मतलब पूरा हो जाता है हमारे शरीर में। जब हमारे शरीर में ग्लूकोज की आवश्यकता होती है उस समय तो हम लोग का शरीर में ग्लाइकोजन जो कार्बोहाइड्रेट से जो संग्रहित होते हैं, कार्बोहाइड्रेट से ही संग्रहित होते हैं ना ग्लाइकोजन। कार्बोहाइड्रेट जो हम लोग का शरीर में है वो किस रूप में संग्रहित होता है? ग्लाइकोजन के रूप में। जब हम लोग के शरीर में ग्लूकोज की आवश्यकता पड़ती है तो वही ग्लाइकोजन को खंडित करके, तोड़ करके ग्लूकोज में बदल देता है। अब कौन बदलता है? तो यकृत बदलता है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा है कि ग्लाइकोजन को ग्लूकोज के रूप में कौन खंडित करता है, परिवर्तित करता है, जिससे हम लोग के शरीर की आवश्यकता पूर्ति होती है, तो यकृत करता है। कौन करता है? यकृत करता है। तो आप सभी को याद रखिएगा, जो कि पहले हम बता दिए एक्स्ट्रा फैक्ट बताएंगे, और चूंकि सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बताएंगे तो आप लोग याद भी कीजिएगा। क्योंकि ये क्वेश्चन था कि मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट्स किस रूप में संग्रहित रहते हैं, जमा रहते हैं, तो ग्लाइकोजन के रूप में। और ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कौन बदलता है? यकृत बदलता है। कौन बदलता है? यकृत बदलता है। तो आप इसे याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक भी कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन कार्बोहाइड्रेट नहीं देता है? तो बताना आपको फ्रेंड्स, इस चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा ऑप्शन में कौन है जो कार्बोहाइड्रेट नहीं देता है। ऑप्शन में आपको दिया पालक, मक्खन, चीज जिसको पनीर बोलते हैं, मछली। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फ्रेंड्स, पालक। पालक में वैसे तो आप लोग पता होगा आयरन पाया जाता है, क्या आयरन पाया जाता है, उसमें वो कार्बोहाइड्रेट नहीं देता। इसके अलावा मक्खन, मछली, चीज ये सभी कार्बोहाइड्रेट देता है, लेकिन पालक नहीं देता है। तो इसलिए इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पालक। तो आप इसे याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट था। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट मानव शरीर में किस रूप में टूटता है। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन कैसे घुमा के पूछ दिया था। इस ये क्वेश्चन का जवाब हम पहले ही बता दिए हैं कि कार्बोहाइड्रेट जो है मानव शरीर में किस रूप में टूटता है। कार्बोहाइड्रेट जमा रहता है किस रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में। पिछले, पिछले क्वेश्चन में बता दिया ना फ्रेंड्स, जो कार्बोहाइड्रेट रहता है हम लोग के शरीर में किस रूप में जमा रहता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में। लेकिन यहाँ क्वेश्चन पूछता है टूटता है किस रूप में। ओहो, देखिए क्वेश्चन कैसे घुमा के पूछ दिया, एक ही क्वेश्चन को कितने तरीके से पूछ सकता है। तो ऑप्शन आपको दिया ग्लूकोज, ग्लाइकोजन, ये तो होगा नहीं, स्टार्च, सुक्रोज। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी ग्लूकोज। हम पहले भी बता दिए कि कार्बोहाइड्रेट जमा तो होता है ग्लाइकोजन के रूप में, लेकिन टूटता है किसमें, ग्लूकोज में, और उसको तोड़ने का काम कौन करता है, यकृत। तो आप तीनों को याद रखिएगा, कार्बोहाइड्रेट्स जो जमा होता है हम लोग के शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में, उसको तोड़ने का काम मतलब कौन करता है, यकृत, और किस रूप में तोड़ता है, ग्लूकोज के रूप में, और हम लोग के शरीर की आपूर्ति को पूरा करता है। तो ये कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड और भी क्वेश्चन हम बता दे रहे हैं, उसे भी आप ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन पूछेगा कि किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन ही शुरू हो जाता है, मुंह में वहीं से मतलब पाचन शुरू हो जाता है। वैसे तो पाचन की क्रिया मुंह से शुरू होता है और छोटी आंत में जाके खत्म होता है, लेकिन कौन सा पोषक तत्व का जो है पाचन मुंह में प्रारंभ हो जाता है, सर्वप्रथम मुंह में ही पाचन हो जाता है, तो कार्बोहाइड्रेट्स का। और कार्बो, कार्बोहाइड्रेट्स जब हम लोग लेते हैं अंदर जाते हैं तो किस रूप में संग्रहित रहता है, जमा रहता है, तो ग्लाइकोजन के रूप में। और ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कौन तोड़ता है, यकृत तोड़ता है। किसमें तोड़ता है, ग्लूकोज में तोड़ता है। तो ये सभी बातों को आप याद रखिएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इससे एक और क्वेश्चन पूछेगा कि कोई भी मतलब जिस तरह खिलाड़ी रहते खेलते हैं मैदान में, अगर उसको तत्काल के लिए ऊर्जा की जरूरत है, तुरंत पूरा वो हरासमेंट हो गया, पूरा मतलब ये हो गया, उनको तुरंत ऊर्जा चाहिए, एनर्जी चाहिए, तो उसको मतलब जो दिया जाएगा, क्या दिया जाएगा, तो कार्बोहाइड्रेट ही दिया जाएगा, तो तुरंत उसके शरीर में ऊर्जा की प्राप्ति हो जाएगा और तुरंत फिर वो फिट हो जाएगा। तो खिलाड़ी सबको देखते हैं ना, पूरा खेलते खेलते पूरा ही हो जाता है, एनर्जी खत्म हो जाता है, तो उसको कार्बोहाइड्रेट ही दिया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन करिए, और ये आज का टॉप टेन क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन है कि भोजन का पाचन निम्न अंग में प्रारंभ होता है। ये क्वेश्चन तो बहुत बार बताए कि भोजन का पाचन कहाँ प्रारंभ होता है। ऑप्शन आपको दिया मुंह, यकृत, पेट, आंत। <laughs> यकृत तो होगा नहीं, आंत तो होगा नहीं, पेट तो होगा नहीं। यहाँ से थोड़े हम लोग कोई भी चीज़ को मतलब अंदर लेते हैं, शरीर खाते थोड़े वहाँ से, खाते कहाँ से, मुंह से। तो मुंह से पाचन शुरू होता है और अंत में कहाँ जाके उसका प-, मतलब पूर्ण अंत रूप से मतलब, मतलब पूर्णतः पाचन हो जाता है कहाँ, छोटी आंत में शुरू होता है मुख से, अंत में कहाँ जाके पचता है, छोटी आंत में। तो आप इसे याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आज का क्वेश्चन बस यहीं तक था, सारे क्वेश्चन हम बता दिए विद एक्स्ट्रा फैट के, के साथ। तो फ्रेंड्स सच में अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों में ज़्यादा शेयर कीजिए तथा मेरे यूट्यूब चैनल crazy gs adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। फ्रेंड्स हम एक फेसबुक में एक पेज बनाया है crazy Gs adda के नाम पर, आप उसे भी जाके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ भी हम नए नए वीडियो को डालते हैं ताकि आपको हेल्पफुल मिल सके। धन्यवाद, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।